नमस्कार विद्ध्याथी मित्रो चेप्टर नम्बर बे जैवीक वर्गी करण मा आजे अपनी फूग सुरुष्टी विशे अभ्यास करेशू आरेच वीटी करजी पांच सुरुष्टी वर्गी करणा पी एमा पहली जे सुरुष्टी छे मौनेरा छे जैना विशे आपड़े अभ्यास करेशू त्यार बाद आपड़े प्रूटीष्टा विशे अभ्यास करेशू बराबर अने येना पछी त्रीजी सुरुष्टी छे फूग फूग पछी वनस्पती सुरुष्टी आवसे अने छेली प्राणी सुरुष्टी तो जो ही आपने तो फूग ए विशम पोसी सजीवो नी अनुपम सुरुष्टीनी रचना चे विशम पोसी एड़लेके बीजा उपर आधारीच छे पोशन माटे आ सजीवो बीचा उपर आधारीच छे फूग ना अभ्यासनी माईको लोजी तरीके उळखवामा आवे छे तेवो तेमनी बाहियाकार रचना आने नेसरगीक निवास्तानमा खुबज विवित्ता दर्स आवे छे तो एमनी आ विवित्ताना केटलाक उदाहनो आपनने आपे आछे जमके ब्रेड उपर थती सफेद दांतना जेवी रचना ब्रेड मोल्ड केवाई नारंगीनो सडो रोट्स खावामा वपराता मस्रूम अने बिलाडीनो टोप जने टोड स्टूल पन केवाई छे राइना परणो पर जोवा मलता सफेड टपका ब्रेड अने जवनो दारू बनावा वपराती इस्ट आ इस्ट जेछे एपन एककोशी फूग छे गहुमा थतो गेरूनो रोग एपक्सिनिया फूगने कारणे थाए छे जैरे पेनिसिलियम फूग ए प्रती जेविक द्रव्योंनो श्रोत छे तो आविरते जेशे वेविद्य दरावती आ श्रूष्टी छे एनि निवास्था निवात करिए तो स्वरप्त्र स्थानों मा बदेच जोवा मले छे हवा पाणी जमीन तथा प्राणियों औने वनस्पतियों परपण ए फूग जोवा मले छे ते उमफाली औने बेजवाली जग्याई विकास पामे छे ज्यां बेजवाडो वातावरण होय उम्फाडो वातावरण होय एवी जग्या इस्ट ए विकास पामती जुवा मड़ाई छे एन्ड देहरचना विशे अपड़ जोई ए तो फुग्नो देह तंतु माई छे अपड़ एक कोशिय इस्ट एक फुग्छे जी एक कोशिय होय छे बराबर छे बाकी जे फुग्नो जे आखो देह छे ए आरते तंतु माई जुवा मड़ाई छे बराबर आणि आवाजी तंतु ओछे एन्ए कवक तंतु अथवादू कवक शुत्र के वहाई कवक तंतु के कवक शुत्र एवो सब्द एना माटे वप्राये छे तोदे लांबी पातना सुत्त्र ना तातना जीवी रचना उधरावे छे जने कवक शुत्र के कवक तंतु कहे छे कवक शुत्र नी जाली जीवी रचनाने कवक जाल के वाई आजी आखी रचना बने छे जाली जीवी जी रचना बने छे एने आपड़ेसु कईशु अहीं कवक तंतू बेगा थे अने जाली जीवी रचना बने एने आपड़े कईशु कवक जाल आजी रचना छे एक कवक जाल छे केटला कवक्षुत्र बहु कोशकेंद्री कवक्षुत्र धरावेचे बहु कोशकेंद्री नो मतलब यह थाए कि गणा बदा कोशकेंद्रो धरावेचे आपने आ लाल टपका एकोशकेंद्र समझी तो एक गणा बदा कोशकेंद्र धरावेचे जारे बीजी केटलेक फूग तेमना कवक सुत्र मा आडा पड़दा के 83 दिवालो दरावे छे आडा पड़दा के 83 दिवालो दरावे छे अहीं अपड़े जोई शक्किये कि आज ये कवक सुत्रों छे यनी इंदर वच्चे वच्चे आर इतनी जे दिवालो होई शक्या छे अने आडा पड़दा हो जोवा मड़ा छे फुगनी कोस दिवाल काईटीन अने पॉलिसेकेराइट्स थी संगटित थेली हो ये छे जेने फंगस सेलिलोज कहे छे बराबर फंगस सेलिलोज इटले शू तुझे काईटीन अने पॉलिसेकेराइट्स थी बनेली रच्चना ने फंगस सेलिलोज तरीके ओड़खवा मावे छे आपड़े जानिये जीए कि फूगने एटला माटेज एक अलग स्रुष्टी तरीके वनस्पति थी अलग करे छे केम कि फूगनी कोस दिवाल फंगस सेलिलोज इटले की काईटीन नी बनेले छे ओके काईटीन अने पॉलिसेकेराइट नी बनेले छे पेला फूग एवनस्पति श्रुष्टी माँ आदी पन फूगनी कोस दिवाल फंगस सेलिलोज नी बनेले छे आव प्रांध फूग विशम पोसी छे माटे फूग श्रुष्टी एक अलग जेशे श्रुष्टी तरीके अस्तिद्वमा आवी छे तो एना पोषण नी आपने वाद करिये तो मोट्टा भागनी फूग ए विशम पोसी छे आने पोषण माटे मृत आधार को माथी द्राव्य कार्बनिक पदार्थुनू शोष्ण करवनू कारे करे छे आथी तेने मृतोब जीवी काये छे दाखला तरीके लाइकेन नी अपड़े वाद करिये तो लाइकेन ए लील साथेनो तेनो सवास के सहाज इवन छे एटलेके लील प्लस फूग लेके लील अने फूग नू जे सहाज इवन छे एने आपड़े कैशू लाइकेन बार साइनस मा पाचू आना विशे बणवानू आवसे अने बिजू उदारण छे उच्चकक्सानी वनस्पतिनू मूल साथेनू फूग नू सहाज इवन एने केवै कवक मूल आ बनने सब्दो बार साइनस मा फरिती बित्रो आवाना छे तो उच्चकक्सानी वनस्पतिना मूल अने फूग नू सहाज इवन एने आपडे माईको राइजा आथवादो कवक मूल तरीके ओलकिये छी तेना कोशोमा खुराकनो संग्रव गलाइकोजन अने मेद बिंदुओ स्वरूपे थाए छे खुराकनो जे संग्रा छे ए गलाइकोजन अने मेद बिंदुओे थतो जुवा मलाए छे एनी प्रजनन नी अपड़े वाद करिए तो फूग जेशे अवखंडन अवखंडन नो मतलब थाए छे टुकडा थवा बराबर जे टुकडा थाए छे अने इटला टुकडा ए नवा सजीवतरिके अस्तित्व मावा छे बिजू छे बाजन कलीका सर्जन 15 द्वारा वानस्पदिक प्रजनन थाए छे वानस्पदिक प्रजनन अवखंडन बाजन अने कलीका सर्जन द्वारा थाए छे जरे कणी बिजानू के चल बिजानू द्वारा अलिंगी प्रजनन करे छे अलिंगी प्रजनन ए कणी बिजानू वराबर के चल बिजानू द्वारा थतु होये छे किटलाक बिजानू एवा छे जी लिंगी प्रजनन साथ संकड़ायला छे तो ए बिजानू कया कया छे धानी बिजानू औने प्रकणी बिजानू पराबर छे अंड बिजानू धानी बिजानू अने प्रकणी बिजानू आ बिजानू ओजे छे ए लिंगी प्रजनन करे छे फळका यहत्वदू फ्रूटिंग बोड़ी बराबर छे इविजी रचना छे इविशिष्ट रचनाओ आज इविशिष्ट रचनाओ छे एनी अपड़े वाद करी तु कहवाती विशिष्ट रचनाओ मां विवीद प्रकार ना बिजानू उत्पन धाये छे ओके तो फळकाए नामनी जी रचनाओ छे एनी अंदर विवीद प्रकार ना बिजानू उत्पन धाये छे लिंगी चक्र मां नीचेना त्रण तबकाओ समावेशित छे तो आँ त्रण तबकाओ विशिष्ट आपड़े जोई ये तो पहलू छे जीवरस संयुगमन तो आईसो धसे बे चलित के अचलित जन्यों वच्चे जीवरस नू जोडान धवानी क्रियाने जीवरस संयुगमन के वाई धारू के आबे जन्यों वच्चे जीवरस छे ये जीवरस नू जोडान थाए छे ये जीवरस ना जोडान थवानी क्रिया छे येने आपड़े सु कहिशू जीवरस संयुगमन बीजू छे कोस के अंदर संयुगमन वे कोस के अंदर ना जोडान वानी क्रियाने कोस के अंदर संयुगमन के वाई धारू के ये ये एक कोस के अंदर आई आसे एक कोस के अंदर आई आसे बराबर अने त्रीजू छे अर्धीकरण अवेजिया कोसकेंद्र संयुगमन थायू कोसकेंद्र संयुगमन इटले अपणे इने फलितांड पन कई शक्किये बराबर अवेशु बनी गयू फलितांड बनी गयू एम कई शकाये तो अहीं फलितांड मा अर्धीकरण ने क्रिया थिलनेकरणी एक की यह बिजाण उध्पन थाए चे, अहीं अर्धी करण थाए चे, मित्रो ही अपने दस्मा चेप्टर मा अर्धी करण विशे बने शूह अर्धी करणनी अंदर शूधाये, तो जिरंग सूत्रों नी संख्या छे एए अर्धी थाए छे, दारो के 46 रंगशुत्रों होए तो तेविस थाई जाए अर्धी करण नी क्रियाने अन्ती रंगशुत्रों नी संख्या अर्धी थाई जाए छे जयारे आपने 10 मुझ चप्टर पणिसु मित्रों त्यारे आपने वदारे डिटेल मा आना विशे अभ्यास करवानों छे तो हाल पुर्तों आपने एटलू याद राखी शक्किए कि एहीं जिटला रंगशुत्रों होए एना अर्धा थाई जाए एने अपने कैशु अर्धी करण अने फलितान नू अर्धी करण थाई अने एक किय बिजानू नू निर्माण थाए छे आ छे तालीसे द्वी किय केवाए अने एना अर्धा थाई एसु थासे एक किय ओके एडले के एक किय बिजानू वो उद्पन थाए छे तो आ त्रण तबक्काओनी वादकरी पेला जीवरस संयुग मन थाई पछी कोष केंद्र संयुग मन थाई आने पछी अर्धी करण थाई एक बिजी परिस्तिती यही जुआ मने छे जैने द्वी कोष केंद्री करण खेवाए तो आ द्वी कोष केंद्री करण एटले शु त ज्यारे भुग मां लिंगी प्रजरन थाएचे त्यारे परस्पर समागम करी शके तिवा हरिप प्रकारों ना बे एक किये कवक्षुत्र एक बिजानी पासे आवेचे लेके दारों कि आ एक कवक्षुत्र से हम समझे एहनी बाजुमां आ एक बिजु कवक्षुत्र से हम समझे ये बनने कवकशुत्रो एक बिजानी नजिक-नजिक आवेचे बराबर अवे केटलेग फुग मा बे एकक्कीय कोशोनु जोडान थवाथी तरतज ते द्वीक्कीय कोशों मा परिणा में चे आँ बनने जोडाये छे अने द्वीकिये कोशोनू निर्मा थतू होये छे बराबर एलेके 2N आम पेला किवा हाता एक की हाता NN अने यहां बनने जोडाये जाये अटलेसू बनी जाये 2N द्वीकिये बनी जाये छे द्वीकोश केंद्री तेम छटा पण एसको माय सेटीस अने ब्यसिड्यो माय सेटीस वर्गनी फूग मा मठ्यवर्ती द्वीकोश केंद्री यहां दर एक कोशों मां 2 मांद मता पփश्तिति बराबर आविस्तिति ने द्वी कोश केंद्री करण कहे छे अने आ तबक्का ने द्वी कोश केंद्री तबक्को कहे छे पछी पित्रू कोश केंद्रों जुडाये छे अने कोश द्वीकियव बने छे पछी आ कोश केंद्रों जी अलग अलग छे ए कोश केंद्रों वेसु दसे जोडाई जसे बराबर अने पछी ए द्विकिय कोष बनी जाये छे बराबर एकज कोष मां बे कोष के अंदरों हता है लेकि द्विकोष के अंदरी परिस्ति दिये दी कोष के अंदरों जोडाई अने जे कोष छे द्विकिय बनी जाये छे 2N बनी जाये छे फूग फलकायों बनावे छे जमा अर्दिकरण विवाजन थवा थी एक किये बिजाणों नीर्मान थाये छे आ एककीय बिजाणू फळकाय नामनी रचनामा उत्पन्थतावाए छे जेमा अर्धीकरण विबाजन धवाथी एककीय बिजाणू नुँ निर्मान थाये छे तो आप फूग ना किटलाक विशिष्ट लक्षणों विशे आपड़े जोयू फरती एक वखत मित्रों जोय लेए आपड़े कि फूग्स रुष्टी ना सामने लक्षणों नी आपड़े वाद करी तो मोटा भागी विशंपोसी छे बराबर यूनिक्स रुष्टी छे जेने फूग ना अब्यास ने माइकोलोजी तरीके ओल खाये छे निवास्थान ने बायाका रचनामा विशिष्ट छे बराबर यूनिक्स रुष्टी विविट्टा जोवामाले छे सर्वत्र स्थानों मा वित्रण छे अवा पाणी, जमिन, प्राणियों तथा वनस्पतियों पर मात्र एक अपवाज़ छे एक कोसिय इस्ट लांबी पात्रा सुत्रना 15 जेवी रच्षना दरां वे छे त्यने कवक सुत्र खी कवक तन्तु केवाए कवग संत्तु जेशे नी जाली जीवी रचना इसके यफ कवग सुत्र घंडरह गंवाऊापण जेने फंगस छेलोस केवाई बराबर शे यहिंद और पोषणियिक नदी पन आपने वात करी कि ये मृतोब जीवी छे अने केटलेक फूग जीवन्द वनस्पतियों ने प्राणियों पर पण आधर राखी ने जीवन गुजारे जैने आपड़े परोग जीवी कईशू येटली के फूग सहजीवी तरीके बन जीवन जीवी छे, सहजीवन मा भाग लेधा बनने सहजीवोंने लाब थाये, येने आपड़ेशू केवाई सहजीवन, बराबर लील आने फूगना सहजीवनने लाइकेन केशू, अने उच खक्षानी बनस्पती ना मूलने कवक जेचे फूग ना सह जीवन ने कवक मूल माईको राइजा तरीके ओलखाये छे अई भाग लेता बन्ने सह जीवने फायदो थाये छे एटले आने आपड़े सुखेशू सह जीवियो बराबर एटले लील जेचे खुराक तयार करी ने फूग ने आपसे औने फूग जेचे वदुने वदु पाणी सुखन करी अने लील ने आपसे आम बन्ने ने फायदो थतो जुबा मले छे खुराक नो संग्रक लायकोजन अने मेद बिंदू स्वरुपे थतो होये छे एमा प्रजनन वानस्पतिक प्रजनन ए अवखंडन बाजनने कलिका सलजन द्वारा थाये छे जहर अ लिंगी प्रजनन ए कणी बिजानों अने चल बिजानों द्वारा थाये लिंगी प्रद्दन नी अंदर अंड बिजानु धाने बिजानु उन प्रग अने बिजानु द्वारा लिंगी प्रद्दन थाए फड़काय नामनी जी रचना छे ए विशस्ट रचना छे जेमा विविद प्रकार ना बिजानु उत्पन थाए बराबर अने लिंगी चक्रमा त्रण दबक्का आओ छे जीवरस संयुग बन, कोस के अंदर संयुग बन, अल्धी करण विशे जोयू आने 2 कोस के अंदरी करन एकले शुक फूटे कंदर के पण आपडए जिए कोस कज नींтоर 2 कोस के अंदर आवी जाए जने 2 कोस के अंदरी करन केवाए आने पछी कोस केंद्रों जुड़ा इने कोस द्विकिये बंतो है छे ओके तो आ फुगना किटलाख विशेष्ट लक्षणों विशे आपड़े अभ्यास करेओ तो फुगस रुष्टीना जी सामान लक्षणों छे एनी आपड़े मित्रों आ वीडियो लेक्चर मा चरचा करी छे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर मा आपड़े एना जे वर्गों छे एना विशे अभ्यास करी शू आप जो मित्रों